तो पढ़ाई का तरीका भी होना चाहिए जहकास तो बिना देर की हम लोग एक एक कुस्टन के तरफ चलते हैं आपके नमबर को बढ़ाने के लिए क्योंकि 9 लिसन आपके एक्जाम के पॉइंट अभी से काफी ज्यादा इंपोर्टेंट है तो बिना देर की हम लोग कुस्टन के तरफ चलते हैं अब इस आठ नमबर कुस्टन में देखेंगे क्या कह रहा है बहुत ही असाने कह रहा है एक पेडस्टल पेडस्टल क्या होता है जी जिस पर मूर्ति रखा जाता है न पाया के समान होता है जो पीलर होता है ना घर में पाया वगरा बना जाता है उसी के समान लेकिन वो उपर के एस्क्वायर रहता है जिस पर मुर्ती रखा जाता है मुर्ती वगर रखा जाता है आप देख भी सकते हैं ठीक है यहां का रहा है कि एक पेडस्टल के सिखर पर एक 1.6 मिटर उची मुर्ती लगे हुए मान लिजे कि एक पेडस्टल यह हो गया ठीक है इस पेडस्टल जो है यही मुर्ती रखने वाला है मानली जी कि इस पर मुर्ति इस पर कितना मीटर उची मुर्ति रखा गया मात्र एक पॉइंट यह मानली जी कि यह मुर्ति हो गया जो एक पॉइंट सिक्स मीटर उची मुर्ति है यह आपका यह जमीन हो गया और इस जमीन पर एक पेडस्टल हम रख दियें लगा दियें आइस स्पेडरस्टल की उपरवा क्या रख दिया गया है मुर्ति रख दिया गया जिसकी मुचाई कि दने 1.6 मिडर वोमी के एक बिंदू से जमीन का कोई एक कि बिंदू मुर्ति के शिखनų का उन्यांद कोड़ यहां पर करू तो यहां पर देखिए ये वह अपका हो जायेगा यहाँ उन्न कोड कितना डी नाता है साथ डिगरी के कोड बनाता है इसके बाद बोले और उसी बिंदू से यहीं इसही बिंदू से पे Ciareर के सिकर काड़ा या नी इसी कर वोळा तो टॉ बोलते हैं ऊपर वना किसा लेकिन पेट मफ़ह से यहीं तक हे और इसका जो टॉप वाला हिसा है वहां से भी एक क्यों बनता है अब इंदू तो यही रहेगा कितना ड्यूरी के कोंड़ बनता है यह वाला जो गोंड है वह 45 डीक। धगरी है और जो पूरा पूरे यह वाला बड़ा वाला ठीक हैं जैसे इसका नाम रख देते हैं A, B, C इसका नाम रख देते हैं D जो A, B, C वाला है यह 60 degree है जो D, B, C वाला है वो 45 degree का कोन बनाता है तो पता करो यहाँ पर पता क्या करना है कि यहाँ पे डस्टरल की उचाई कितनी है मतलब यह जिस पर मुर्ती रखा गया इसकी उचाई कुछ नहीं पता है तो इसकी उचाई को H माल लेते हैं क्या माल लेते हैं? H उसके बाद से इसको सल्व करते हैं हम लोग सबसे पहले इस छोटे वाले तिर्भूज का बात करते हैं लेकिन देखिए यहाँ पे क्या बात है ना हमको पूरा किसी चीज़ का बेश दिया है आना पूरा चीज़ का लंबाई दिया है उपर थोड़ा सा दे दिया है एर मामला तो फस गया लेकिन मामला को फस ने नहीं देना है कोई बात में हम इसी का बात करते हैं ठीक है ध्यान से यहां समझेगा तिर्भूज डी बी सी में ठीक है जब इसकी उचाई को हम लोग क्या माल लेते हैं एच माल लेते हैं पेडस्टल की उचाई है वो पेडस्टल यहां पे लिख दो माना की पेडस्टल की उचाई क्या माल लेते हैं पेडस्टल की उचाई को एच माल लेते हैं pedestal की उचाई h माल लेते हैं इसका आधार भी कुछ नहीं दिया है तो उसको भी कुछ मानिए या छोड़ दीजी आपके मरजी ठीक है ये pedestal की उचाई h हो गया और इसका आधार भी माल लेते हैं आधार जमीन कितना है आधार is equal to x माल लेते है ठीक है यहाँ लम्ब कितना है तो लम्ब यहाँ पर इसके लिए bd है bd या db कुछ भी लिख सकते है आधार कितना है आधार bc है यहाँ देखिए 10 theta ठीटा का मान बता यह छोटा वाला निकाल है न तो 45 डिग्री है 45 degrees is equal to आपका bd है h और यहाँ देखिए 20 से c आपका कितना है x है 10 45 का मान एक होता है और h बटा यह x जब तिर्चा-तिर्ची गुणा होगा बीच में equal to है तो cross multiply होता है और यह हो जाएगा x बराबर h यानि कि यह x और h दोनों क्या है आपस में बराबर है अगर यह 4 cm का होगा तो यह भी कितना होगा 4 cm का 5 होगा तो यह भी 5 होगा क्योंकि यह दोनों आपस में क्या है बराबर है अब बात करते हैं बड़ा वाला के लिए किसके लिए बड़ा वाला के लिए बात करते हैं यहाँ देखिए हम यहाँ X नहीं मानते तो भी चलता लेकिन गबडाने की कोई बात नहीं है अब बात करते हैं तिर्भूज बड़ा वाला के लिए ले रहे हैं तिर्भूज A, B, C में पूरा वाला के लिए अब हमको क्या करना है लंब यह हो जाएगा और अधार यह हो जाएगा अब पूरा कितना डिगरी है? 60 डिगरी तो लंब अधार है उसे 10 कहते हैं 10 ठीटा बराबर हो जाएगा लंब बटादार, लंब डारेक्ट भर यह A से लेकर B तक लंब है और अधार क्या है? तो अधार है B, C 10 ठीटा का मान कितना है? तो ठीटा पूरा बड़ा वाला के लिए 60 हो जाएगा ठीक है? A, B, A, B कितना है? A से B तक अगर आप सोचिएगा तो यह दोनों मिला के न हुआ है, कौन-कौन? एक तो पेडास्टल जिस पर मूर्ती रखा गया है एक मूर्ती 1.6 दोनों को मिला करके A, B बना है तो दोनों को जोड़ दिए 1.6 और प्लस यह B से कितना? B से ले करके D से B तक कितना है? H है अब बड़ा B, C कितना है? B, C, X मानी है आँ नहीं, तो आपको बता ज़रा है X बराबर क्या है? H है तो यह X, H है तो इसको भी का मानी है? H मानी है, ठीक है? क्योंकि यह दोनों आपस में क्या है? बराबर है तो X के जगा पर क्या लिख सकते है? H भी लिख सकते है ठीक है? 10, 60 का मान होता है रूट 3 होता है और यह हो जाएगा आपका 1.6 प्लस H, अब बटा में हो जाएगा H बीच में क्या है? इक्वल टू तो क्रस मल्टिप्लाइ कीजिएगा तो हो जाएगा रूट 3 H इस इक्वल टू 1.6 प्लस H, ठीक है? एक और काम यहाँ पर हम लोग कर सकते हैं, जब दोनों एक जात का है, तो H को H के प्लस में H इधर जाएगा, तो माइनस में उचा जाएगा, तो यह हो जाएगा इतना और माइनस में H, इक्वल टू 1.6 इस दोनों में H common मिल रहा है H बाहर निकलेगा, तो हो जाएगा रूट 3 यहाँ से, और यहाँ से H निकल गया तो 1.6 और बटा रूट 3 माइनस 1 यह आपका किसका माना गया? एज का माना गया यही आपका h का माना हो जाएगा, लेकिन अगर नीचे रूट है तो इसका परमे करण कर दिजिएगा परमे करण यानि क्या होता है 1.6 और बटा में रूट 3 माइनस 1 इसका पर्मे करण होता है root 3 minus यहाँ पर है तो यह plus में हो जाएगा और beta root 3 plus में 1 एक चीज़ आप दिमाग में रखेगा इसको सेम तो हम लिखते हैं लेकिन एक term and condition है कि अगर minus में है तो यह दोनों जग़ा क्या हो जाता है plus हो जाता है अब इसको गुणा किजिएगा तो कितना होगा 1.6 root 3 plus 1 अबटा यहाँ देखिए तो एक जैसा है यह दोनों एक जैसा है अंतर है कि एक जगा माइनस एक जगा पलस है तो एक फर्मूला होता है A minus B और A plus B फर्मूला होता है A square minus B square तो हो जाएगा A square और minus में क्या हो जाएगा B square क्योंकि यह A के जगा पर है और यह किसके जगा पर है B के जगा पर है अब यहाँ देखिए यह तो उतने हो जाएगा 1.6 into root 3 plus में 1 और बटा 3 का square square से root खतम हो जाएगा और 1 का square एक होता है तो 3 यहाँ पर 3 बचा और यहाँ पर क्या बचा 1 और 3 में से 1 जब जाएगा 3 minus 1 तो क्या बचेगा जब यह 3 हो जाएगा 1 square एक हो 3 में से 1 जाएगा 2 बचेगा direct यहाँ लिखिए 2 2 से यह कटाईएगा तो 0.8 आजाएगा 2 कितना होता है 2 अठे 16 होता है 0.8 तो यहाँ इसका एंसर हो जाएगा 0.8 रूट 3 प्लस में 1 ऐसा क्यों लिखेंगे हम लोग 0 क्यों लिखते है 0 तो है नहीं अच्छा लगने के लिए कभी भी दखिए 0.8 लिखे यह और यहाँ 0.8 लिखे यह अच्छा लगने के लिए ऐसा हम लिख देते है 0 लगा देते है ताकि यह मिट भी जाएगा तो पता चले का मिट गया लेकिन यहाँ पता चले का इतना डिस्टेंस की हो लग रहा है यहाँ पॉइंट है इसलिए ऐसा है तो आपको उमीद करते है एक का स्क्वाइर एक होता है तीन में से एक जगा तो दो बचा और सुला था वन पॉइंट सीख तो दो अटे सुला एक आंग के बाद दसमलब आपका यह एंसर हो गया तो इसका इसकीन सोट आप ले लिजिए और उमीद करते है कि आपको बहुत ही मज़ेदार तरीका से समझ में आया होगा लगा हो खुब जबरदस्त बढ़ियां वाला जबरदस्त तो ज़्यादा से ज़्यादा इससे सेर किजिए बिना देर किए देखते है नेक्स्ट कुस्चिन अब इस नाइन नमबर को ध्यान से समझिएगा ये कुश्चन क्या करा है है बहुत असन अब गत्ति क्या करा है कर रहा है कि मिनार के पाध बिन्दू से एक भावन के सीकर का 19 OR 30 degree है क्या नहीं समझ मैं है यहां समझिएगा ये जो लिखÃ है पाध बिन्दू इसका मतलब होता है पैर का बिंदू फुट समझते हैं वो होता है कर रहे कि एक मिनार के पाद बिंदू यानि मिनार समझते हैं टावर बहुत बड़ा मालेजे कि यह वाला मिनार है टावर है टावर तो आईए है भावन समझेगा इस question को ध्यान से बिंदू से यहां क्या कर रहा है यहां से देख रहा है भावन के सिखर को देख रहा है तो यहां कितना डिये कोंड बन रहा है 30 डियरी का कोंड बन रहा है यानि यहां से देखेगा तो पैर के पास यहां खड़ा है एक लड़का ठीक है और यहां से देख रहे है सिखर को तो यहां कितना डियरी बन रहा है 30 डियरी वैसे भी आपको पता है उन नैन कोंड में नैन क पुरकि यहां को क्या करें Punkte यहां अगल यहां कत्वान के पाथ बिंदू से यानि कि भावन पैर की बिंदू हाँ पूंट है इसका यहां कलाऑ से यहां से देख रहा है मिनार की उचाई को ठीक है अभी इसमें लड़का का बात नहीं लेगे समझने के लिए बता रहा है यानि कि भावन यहां से उन्हें कोड बन रहा है तावर के टॉप को देख रहा है यानि कि टावर के सीखर को देख रहा है समझिएगा यानि कि यहां से उनने इन कोड 30 डिग्री क्यों क्यों कि मिनार के यहां किसके पाद बिंदू से देख रहा है भावन के सिखर को तो यहां 30 डिग्री जहां से देखा जाएगा वहीं पे हो जा क्या पाद बात करता है वहां कोड बनता है और यहां जो देख रहा है वो कितना ड कैसे असान है कि जब इसका हाइट दिया है तो यह बेस निकल सकता है आप बताएं कि यह एक तिर्भूज है तिर्भूज का नाम देते हैं A B C D तो देखें तो ABC एक तिर्भूज है जिसमें लंब दिया है आधार निकाल लेते हैं जब आधार निकल जाएगा तो फिर इस तिर्भूज लेंगे कौन सा DCB जब ये वाला तिर्भूज लेंगे आधार निकल लिये जाएगा तो जब आधार निकल जाएगा तो आसान हो गया लम निकालना फिर 10 का यूज़ कर लेंगे क्योंकि अधार और लम किस में आता है 10 में आप डारेक्ट समझिए कि यहाँ पर एक क्या है मिनार है और इधर एक भौन है और इन दोनों का पाद बिंदु का रहा है यानि यहाँ से अगर एक लड़का देखेगा तो यहाँ 30 डिग देंगे आपे मिनार की उचाई मिनार की उचाई कितना है मिनार की उचाई 50 मीटर है अब लिखते हैं भावन की उचाई मान लेते हैं माना की भावन की उचाई को मान लेते हैं H उचाई को क्या मान लेते हैं इसको मान लेते हैं H अब तिर्भुज A, B, C में जब लंब दिया है तो पहले इसका आधार निकाल ले ठीक है? यहाँ पे देखिए हम ये क्यों निकाल रहा है? ये आधार इस तिर्भुज के लिए भी है तो देखिए कभी भी कैसे निकलता है किसी भी तिर्भूज में जिसका value निकल लेता है उसका साथ देने वाला उसी तिर्भूज में किसी number का मान पता होना चाहिए ठीक है यानि कि कोई भी चीज निकालना है किसी को find करना है निकालना है बीच में अग्वा की तो जरुवत होती है तो अग्वा का काम यही है जो इसमें भी सटा हुआ है और इसमें भी सटा हुआ है बेस अब देखिए तिर्भूज ABC में तो हो जाएगा 10 लाएगा फर्मूला 10 ठीटा बराब होता है लंब बटा में अधार यानि बेस इंटू हाइट हो जाएगा 10 ठीटा कितना है इस ठीटा है 60 रिगरे और बटा लंब है 50 और अधार कुछ नहीं पता है तो 20 छोड़ दिजिए 10 60 कमान होता है रूट 3 और ये 50 या कर लिजेगा तो यह हो जाएगा bc root 3 और is equal to में क्या हो जाएगा 50 तो bc is equal to 50 बटा रूट 3 BC का मन कितना आगया है ये वाला 20 से C आगया आपका 50 बटा रूट 3 अब जब ये हमको पता चल गया तो क्या निकालना है हाइट तो जो पता है उसको आधार बोलते है और ये वाला लंब है और आधार और लंब किस में आता है 10 में आता है यानि कि परपेंडिकूलर बाई बेस ठीक है यहाँ परपेंडिकूलर बेस होगा 10 ठीटा का मान इस तिरभुच के लिए वहाँ देखिए 30 डिगरी क्योंकि कोना में वही है is equal to लंब नहीं पता है यानि ह लिखिए और आधार कितना है अधार है 50 बटा में रूट 3 ठीक है इसका मान होता है 1 बटा रूट 3 और यहाँ हो जाएगा बराबर हो जाएगा यह एक काम आप कर दिए यहाँ पर जिससे कि यह वाला कुछ नहीं यह वाला में यहाँ पर बटा है में बटा तो यही है ना यहाँ 1 मानियेगा तो उपर नीचे उपर और बीचे बीचे नीचे हो जाता है तो उपर नीचे यानि कि ह और रूट 3 एक साहत एक और पचास यहाली UI 5 से लिखो एक मतले लिखो ऐसे हो जाएगा अब तिर्शा तिर्शे गुणा कर लिजे cross multiply लाए तो 50 में वन से तो 50 हो जाएगा और यह रूट 3 में जब रूट 3 से किजिए गा तो कितना होगा डारेक्ट 3 निकलेगा क्योंकि 3 तरीका 9 होता है 9 कवर मुल 3 अगर इसको पूरांग में लिखना है तो आप पूरांग में लिख सकते हैं यहीं पे छोड़ना चाते हैं तो यहीं पे छोड़ सकते हैं अगर लिखना है तो आपका क्या आएगा बटा में आए तो 50 बटा में रूट 3 सॉरी रूट नहीं रूट तो हट चुका है 3 हो जाएगा पूरांग में लिखना है तो ऐसे कर दो 3 से करो 3 एकम तीन 2 बचेगा 3 चक 18 दो कट जाएगा 16 पूरांग 2 बटा 3 मीटर है तो मीटर लिख दीजिए भावान की उचाई यही है लिख दीजिए भावान की उचाई 16 पुनांग 2 बटा 3 मीटर तो उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा लिजिए इसका अब इना देर की हम लोग next question देख ले हैं अब यह 10 नमर question देखिए क्या कर रहा है यहां कर रहा है question में कि माली आप लोग सो सड़क देखे होंगे एक बहुत बड़ा 80 मीटर चोड़ा सड़क है इसके दोनों तरफ पोल गार दिया गया है क्या गार दिया गया है दोनों तरफ पोल गार दिया गया है यह दोनों पोल बराबर उचाएगा यह नहीं कि बड़ा एक छोटा नहीं है यह दोनों क्या है एकदम बराबर उचाएगा है एक सड़क 80 मीटर चौड़ा है इसके दोनों तरफ पोल गार दिया गया अब कहा रहा है कि सड़क के कहीं बीच में बीच में का मतलब एक दम बीच का हम बात नहीं करा है यानि सड़क के कहीं भी एक बिंदू ले ले लेजिए आप वहाँ से देखिए इस पोल को एक जगह 30 दिगरी के खोण बन रहा है ठीक है अई टोटाल सड़क कितना है 80 मीटर चौड़ा है यहां से यहां तक सड़क असड़क के दोनों साइड पोल है अब कार आए कि बताए कि जो पोल गड़ा गया है इसकी उचाही कितनी होगी तो जितना इसका होगा उतना ही इतना होगा क्योंकि दोनों क्या है बराबर उचाही का होगा और दुसरा जिस बिंदुक से यहां लड़का चाहिए कोई भी यहां कोड़ बना रहा है यह बीच की दुरी यह कितना दुरी है और यह इसका लेंध कितना है दोनों का length में निकलना है यही तो कारा है तो कोई दिक्कत नहीं है असान तरीका से कैसे निकलेगा एक बात हमको बताईए पूरा मिला के सड़क कितना चोड़ा है 80 मीटर इसका ब्रेथ है ठीक है अगर हम आपसे बोले कि यहां से यहां यह 20 मीटर होगा कुछ देर के लिए मा चार तो क्या किजिएगा नहीं पता है तो 20 के जगा अगर एक्स लिखेंगे तो पूरा असी में से x को घटाएंगे तो ही बचेगा तो पूरा 80 में से 20 क्या लिख देजएगा x लिख देजएगा समझ में हम क्या बोले यानि इसको x मानेंगे तो x से घटाएंगे यह जितना भी आएगा x के भी लोग घटाने के बाद इसके दोरी निकल जाएगे बाद में यह तो हम निकाले ही लेंगे तो इस हिसाब से पहले इसको मानना पड़ेगा x दूसरा को 80 माइनस x लेना पड़ेगा आपको यह समझ में आया होगा अब यहाँ पे हम लोग मानना सुरू करते है देखिए इस जो पोल लिखा है खंबा लिखा है जो आप समझ लिजे इसकी उचाई ठीक है नहीं पता है तो लिख दीजे माना की जो खंबा है खंबे की उचाई खंबे की उचाई को क्या मानने है हम मानने लेते हैं h खंबे की उचाई को क्या मानने है तो h मानने लेते है अब बताईे कि A B और E D दोनों बराबर है कि नहीं दोनों पोल एकदम रोड की एक साइड एक तरफ दुसरे साइड दोनों को ऐसे गाड दिये हैं हला दिये हैं ठीक है जो समझ लो अब देखिए ये दोनों आपस में बराबर है और ये वाला D C भी हमको तो नहीं पता है, ना ये हमको पता है, बस पता है कि पूरा सड़क कितना चोड़ा है, 80 मीटर चोड़ा है, तो यहां लिखते हैं, सड़क की चोड़ाई कितनी है, पहले सेट कर ले हमों, सड़क की चोड़ाई, पूरा चोड़ाई है, 80 मीटर, यहां हम लिख लेते हैं, अगर DC is equal to X इस किल hop और C में से X घटा दिजे तो यह हो जाएगा आपका CB 80-X हो जाएगा यह इसको आप X मानते हैं तो यह हो जाएगा 18-X हो जाएगा अब इस तिर्भूज का बात करो चाहे हैं इस किसी तिर्भूज का बात करते हैं हम इस तिर्भूज का यह इसको h ले लेते हैं इसको भी क्या लेते हैं अब तिर्भूज में आब बते यह भी निकल गया अरे duplicate ही पता है लेकिन पता है ने किसका मतलब यह पुरा इसका base कितना है x माने है duplicate रूप से पता है जब number आएगा तो original भर देंगे हम लोग ठीके तो इसको x मान है इसको आधार को तो जब आधार पता है x और high पता है h तो जब दोनों पता है तो lum sorry मतलब इसको lum मानिएगा lum आपका यह पता है और आधार पता है तो lum और आधार किस में आता है 10 में आता है कर रहे हैं अभी ठीक है अब देखिए टेन ठीटा का मान भरिएगा 30 डिगरी और लंब कितना है लंब है एच और आधार कितना है तो आधार आपका है एक्स टेन तीस का मान कितना होता है इसका मान होता है 1 by root 3 is equal to यह हो जाएगा h by x जब बीच में क्या हो equal to हो तो तिरशातेशी यह निए cross multiply करते हैं तो यह हो जाएगा x 1 में x से करेंगा तो क्या होगा x और यह हो जाएगा h root 3 हो जाएगा ठीक है समिकरान एक मान के इसको छोड़ दीजी एक तरफ का हमने काम कर लिया answer नहीं है कोई बात नहीं अभी बनाईए आगे उस तिर्भूज का बात करते हैं हमको h पता है यह वाला a b c एक triangle है जिसमें हमको height h पता है और यह base पता है 80-x यानि कि तिर्भूज a b c में ठीक है 10 ठीटा लगा है 10 ठीटा क्यों लगा रहा है क्योंकि lump और अधार यानि कि perpendicular और base जब दिया रहता है तो यह किस formula में आता है तो यह 10 में आता है ठीक है यहाँ पर देखिए क्या होगा lump यानि perpendicular by base यानि कि आधार यानि इसका formula होता है p by b बता यह 10 है ठीटा का value उसके लिए क्या है 60 degree है ठीक है और lump कितना है तो lump तो वही हो जाएगा h और आधार हो जाएगा 80-x इसका value कितना होता है 10-60 का value होता है root 3 is equal to h बता यह 80-root 80-x हो जाएगा ठीक है अब क्या करते हैं जब बीच में equal to हो तो cross multiply करते हैं बता एक मन के h में multiply किजेगा तो यह हो जाएगा h कितना हो जाएगा h और यह देखिए जब root 3 आ जाएगा तो root 3 में इस दोनों से करेंगे तो हो जाएगा 80-x और यह आपका हो जाएगा h इतना आपका समझ में इतना आया होगा अब एक काम करते हैं यह multiply करेंगे तो हो आपके पास root 3x is equal to h ठीक है इसको भेज़ दीजिए इधर आइसको ला दीजिए इधर यानि कि और सी माइ और सी root 3 plus में h इधर आएगा तो minus में h और यह minus में इधर जाएगा तो plus में root 3h root 3x हो जाएगा हम क्यों कि हैं क्योंकि यहां x का value निकालते हैं तो यहां भी हम क्या करेंगे x का ही value निकालेंगे यहां जाएगा बटा में तो हो जाएगा और सी root 3 minus h अब बटा में हो जाएगा root 3 is equal to x हो जाएगा ठीक है x का value यहाँ भी निकल गया, यहाँ भी निकल गया, इसको समिकरण 2 मालने जिए, समिकरण 1 और 2 से यहाँ जब लिखिएगा, तो बताए, कि यह दोनों तो x से है, इसका मतलब यह भी x है, तो दोनों यह भी बराबर होना चाहिए, कि कि दोनों x से तो बराबर होगा, तो दोनो एक तो यह लिख दिया हम उसके बाद से यह लिख देते हैं 18 root 3 minus h और बटा में root 3 क्या करेंगे यहाँ पर जब बीच में equal to हो तो तिर्चा तिर्ची काट दो काटो नहीं multiply कर दो यानि कि यह 3 में 3 से तो 3 3 तिरी जा 9 9 का वर्ग मुल क्या होता है 9 का वर्ग 3 होता है तो 3 बचेगा और h हो जाएगा 80 root 3 minus h एक जात को एक जाय केजिए minus में h है इधर आएगा तो plus में 3 h plus h is equal to 80 root 3 यह हो जाएगा 3 और कितना हो जाएगा 4 h हो जाएगा 80 root 3 और h बराबर जब यह भीजीगा तो 80 root 3 अब बटा में हो जाएगा कितना 4 आजाएगा बटा में 4 से कटेगा 4 दूना 8 h बराबर हो जाएगा 20 root 3 बताइए खंबे की उचाई कितना है h माने है यानि 20 root 3 हो जाएगा अब बोलना है इसका भी value निकालिए x का कि यह कितना चोड़ा है और यह कितना चोड़ा है यह बीच में यह बिंदू एक लिए है तो इस साइड कितना है और इस साइड साइड कितना है सड़क का जो बटाबारा हुआ है तो देखिये तो h का मान आग कैया ले जाके इसमें भर देजिए sumi करण 1 में h का मान वैसे किसी में भी भर सकते हैं, एक या दू आपका वही एंसर आएगा, h कमान समी करण एक में रखने पर, x is equal to h root 3, x, h कमान कितना है, h है 20 root 3, तो जहाँ h है वहाँ 20 root 3 भरिये, already pahalnya से एक root 3 है, तो x ब्राबर 20 root 3 root 3 3 3, पहाँ 9, 9 और 9 का workmul हो जाता है, तो 20 तने हें कितना हो जाएगा 60, यानि कि यह हो जाएगा आपका x ब्राबर कितना हो ग्या, 60, जब x बराबर 60 आ गया, पूरा था 80, यहां से यहां क्या आ गया है, 60, तो यह कितना हो जाएगा, 20 हो जाएगा, simple, यहां लिख भी सकते हैं, 20 से c, यह b और c है, 20 कितना हो जाएगा, तो 80 minus क्या है, x है, तो यहां लिख सकते हैं, 80 minus x का value है, 60 is equal to 20, तो यह आपका कितना आ जो आपका निकालना था, तो खंबे की मुचाई कहा है, h बराबर 20 रूट, यहां नीचे आप लिख सकते हैं, तो उमेद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा, लीजिए इसका skin shot, और बिना देर की हम लोग next question देखते हैं, इस question को गौर से देखिएगा, क्या कह रहा है, य लिखे, मान लिजिए कि नदी के किनारे हैं, और डूसरे किनारे से अगर एक वैक्ती उसके सिखर को उपर देख रहा ह być, तो वहाँ कुछ कोण बना रहा है, वो साट डीर के कोण बना रहा है, इसको ध्यान से समझेगा, यानि कि एक नदी मान लिजिए बीच में बहर आ है ह और वहां पर किया और एक तरफ टावर लगा गया टीवी टावर और दुसरे किनारे के तरफ से कितना डीरी के ओप जब उपर उन नैन कोण का जब ही बात करेगा तो वहां से व्यक्ति कहां देखेगा तो यहां कितना बन रहा है यहां पे साट डीरी के कोण बन रहा है इतना स यहां पर पूछा जा रहा है कि बताए कि नहरवा यहां से यहां जो बीच के नहर है इस नहर की चोड़ाई क्या है अदूसरा इसकी लंबाई क्या है यह बहुत असान है बताएं यह निकालना है और यह निकालना है तो आप बताएं कि लंब अगर एक 90 डीरी का बात करें तो ह हमेशा एक चीज याद रख लिजिए, रट लिजिए, समझ लिजिए, जो करना है किजिए, हमेशा ये समकोंड तिर्भूज, यानि राइट एंगल पर ही बनेगा, उसमें 90 डिगरी ही यहाँ पे हमेशा एंगल बनाया जाएगा, अब बताए कि ये निकलना है चाहिए, उस सम हम लेते हैं, अब बताए, यहाँ पे न हमको ये हाइट दिया है, न आधार दिया है, यानि कि ये वाला दिया है, बेस भी नहीं दिया, लेकिन कोई बात नहीं हम लोग मान लेते हैं, टावर की उचाहिए, पता चल जाएगा, क्या मानेंगे यहाँ पे देखिए, माना की ट टावर की उचाहिए, टावर की उचाहिए कितना है, बहुत अच्छा उचाहिए, एच है, ठीक है, और नहर की चोड़ाई को लोग मान लेते हैं, एक्स, नहर वा कितना, आई हम इसके किनारे से देख रहा है, छोड़ूआ कहा पे उपर देख रहा है, तो साथ डिगरी का, जैसे U9 बना है, आपने 9 को उपर किया, तो साथ डिगरी, फिर 20 मीटर इदर पीछे हट के, फिर उसी को देख रहा है, तो कितना डिगरी, 30 डिगरी बना है, तो पहले हम इस तिरभूज का बात करें, फिर बड़ा वाला ट्राइंगल एक दिख रहा है, इसका बात करेंगे, ठीक है, यहाँ देखिए, अब नहर की चोड़ाई निकल लेते हैं, बी-सी जो नहर है उसकी चोड़ाई, यानि कि बी-सी नहर की चोड़ाई को क्या मान ले, एक्स मान लेते हैं, अब बात करते हैं तिरभूज A, B, C में, उस वाले तिरभूज की बात करते हैं, इसको माने हम H और इसको क्या मानने हम X ठीक है तो जब बताए कि लंब और अधार पता हो तो लंब बटा अधार किस फर्मूला में आता है 10 के फर्मूला में आता है तो यहां पर देखिए 10 ठीटा बराबर लंब बटा में अधार बताए यह लंब क्या है लंब है आपका AB आधार क्या है आधार है आपका BC 10 ठीटा का मान है 60 डिगरी बराबर लंब, लंब को माने हैं हम H और अधार को माने है X, root 3 का मान कितना होता है, sorry 10-60 का मान कितना होता है यहाँ पर 10-60 का मान होता है root 3 बराबर हो जाएगा आपका h बटा x कोई भी value निकालो या तो x निकालो नहीं तो h निकालो ये आपकी मर्जी ठीक है h बटा x h निकालता है जब भी बीच में बराबर होता है cross multiply तो h में root 3 में x से multiply तो क्या हो जाएगा root 3 x बराबर में इधर अकेले बेचारा h बच गए अब हम काम करेंगे इधर दुसरे तिर्वोज की बात करेंगे अभी हमारा यहाँ पे h बराबर कितना निकाल गया है पूरा height निकाल गया है root 3 x निकाल गया है अब हम बात करते हैं बड़ा वाला तिर्वोज a, b, d में पूरा यह लंब लंब वही रहेगा अधार यह पूरा हो जाएगा यहाँ देखिए triangle a, b, d में ठीक है फिर a, b, d में जब लंब अधार दिया है तो 10 ठीटा बराबर क्या होता है लंब बटे में अधार लंब पूरा दिया है a, b और आधार आधार दिया है पूरा दिया है a, b, d के बात करें पूरा a, b से ले करके d तक दिया है आप सोच के बताए b, d अधार कैसे बनाओगा b, c और c, d दोनों मिला के ही तो बना है यानि b से d यहाँ पहले b, d लिख देते है b, d यहाँ गौर से देखते रहिए 10 ठीटा, यह वला ठीटा कितना बना है यह वला देखिए, बड़ा वला है इधर से इधर, 30 degree और उसके बाद से a, b a, b कितना है, तो a, b आप मानी h माने है, कितना माने है, h और आधार, यह और यह यह मिला के बना है, तो यहाँ से यहाँ 20 है, कितना है, 20 और यहाँ से यहाँ है, x, तो कितना हो जाएगा 20 प्लस x हो जाएगा, ठीक है यहाँ 10 तीस का मान कितना होता है तो 1 बट्टा, root 3 होता है is equal to हो जाएगा, h बट्टा यह वैसे, as it is, आप उतारती जाएगा, ठीक है अब बीच में is equal to हो, यह यह बराबर हो, तो क्या करते है तिर्चा, तिर्ची गुणा तो h में, और root 3 और h गुणा किजेगा, तो कितना हो जाएगा h root 3, यह root 3 h और इसको once किजेगा, तो हो जाएगा root 3, इसके बीच में कुछ नहीं, तो गुणा छीपा रहा था तो गुणा में इधर आएगा, तो भाग महनी कि divide में हो जाएगा, तो हो जाएगा 20 प्लस x बटा में, root 3 is equal to h, समीकरण 2 मानने जित, अब समीकरण 1 और 2 से लिखिए समीकरण 1 और 2 से जब आप लिखिएगा, समीकरण 1 और 2 से तो समीकरण 1 क्या है h बराबर इतना दिया है, यहाँ 2 h बराबर, यहाँ दोनों h है लेकिन क्या h और h है, तो भाई, दोनों h है तो उचाई वही न है, तो यह तो दोनों बराबर होना चाहिए, तो यह दोनों को रूट 3, अब जब बीच में बराबर हो तो तिर्षा तिर्षा घुना कर दो, क्रॉस मल्डिपले रूट 3 में रूट 3 तिर्षा 9 हो जाएगा 9 का वर्गमूल 3 होता है तो 3x is equal to 20 plus x x को x के पास भेजिए, तो plus में इधर जाएगा, तो माइनस में हो जाएगा, तिर्षा एधर 20, यह कितना हो जाएगा 2x is equal to 20 2 tensa 20 यह पूरा कटेगा यह हो जाएगा, x equal to 10 हो जाएगा, कितना है x, आप x क्या माने, x माने है यह वाला, नहर की चोड़ाई, यानि नहर की चोड़ाई, यानि 10 मीटर हो गया अब निकालना है, टावर की उचाई तो ले जाके x का मान, इसमें भर दिजिए निकल जाएगा, या फिर आप ही सोचे ना, जब आधार पता हो, तो लंब नहीं निकल जाएगा, आना तो h बराबर कितना आया है, h बराबर आया है, root 3 x, तो root 3 x का value यहाँ देखिए कितना आया है 10 आया है, तो जहाँ x है उँआँ 10 भर दिजिए, तो 10 root 3 answer हो गया इसका, लेकिन थोड़ा सा systematic तरीका से लिखेंगे यहाँ देखिए अब x का मान, समी करण, एक में रखने पर, ठीक है, समी करण एक यहाँ पे दिया है, root 3 x is equal to h और x का मान कितना है, 10 तो लिखिएगा root 3, x का मान यहाँ पे है, तो 10 बराबर h 10 में, root 3 से तो हो जाएगा 10 root 3, इधर नहीं लिखते हैं, मतलब इधर आच्छा दिखेगा h, h बराबर कितना आ गया यहाँ पे 10 root थे, तो यहाँ लिख सकते हैं, tower की उचाई उचाई, कितना हो गया tower की उचाई हो जाएगा 10 root 3, और नहर की चोड़ाई चोड़ाई x माने है न, यानि कि 10 आया है x का value, तो इसका skin sort लिजिए और उमीद करते हैं कि आपको समझ में आया होका लगा हो जवर्दस, तो ज़्यादा से ज़्यादा से एर किजिए, ताकि हर बच्चे mathematics में 95 प्लस जरूल है, mathematics से डर को डरा के दूर कर दे रहा है तो बिना देर की हम लोग next question अब इस question को गवर से समझेगा एक चीज आप दिमाग में बैठा लिजिए अगर आपको figure समझ में आ गया तो समझे के question बनाना आसान हो गया अगर आप figure नहीं समझे तब तो problem create हो सकता है लेकिन यहाँ आपको deeply figure समझ में आगा ध्यान से समझे क्या कर रहा है कि साथ मीटर उचे भौन भौन का मतलब घर समझे एक गर है जो कितना मीटर उचा है मान लिजे कि साथ मीटर उचा है एक घर है ठीक है इसी के side में एक tower लगाया जाता है के वर टावर लगा जाता है तारवाला समझ जहेगा ठीक है अब माननी जय कि ये आपका घर हो गया अब कितना मिटर उचा है मतलब यह था ίह तो आपका लिगू इए हाँ से दोनों सिक़र कोने पर 158 Ital試 यानि कि यह वाला भोल रहा है कि इसका सिकर लिजिए यहासे तो साथ डिग्री नहीं न हो सकता है तो कुछ दूरी पर ही लेंगा हमेसे कोई चीज खुला होना चाहिए तब एंगल बानता है तो भवन के सिखर से यानि घर का उचाई हई हो गया इसका सर ये हो गया सर को सिखर समझ लेजिए तावर के सिखर तावर के सिखर ये दोनों के बीच का उन नैन कोड़ तो उन नैन कोड़ यहां से नहीं यहां से क्योंकि यहां से सबसे पहले हम लोग सामने देखते हैं कहां देखते हैं सामने हैं फिर अपने नैन को जब उपर करते हैं ठीक है तो जब यहां सामने देखे अब उपर के तो जब कोड बनता है उसे क्या बोलता है 9 कोड बोलता है ठीक है तो यह कितना डिगरी 60 डिगरी बनता है अब बोल रहा है और इसके इसी टावर के पाद बिंदो यहाँ पेर की बिंदो यहाँ पे बोला जा रहा है यहाँ पे ओनमन कोड कह रहा है कि देखिए उचाई है यहीं से ओनमन कुण बनाना है लेकिन अब कहा देख रहा है अभी यह सीखर पर देखा अभी यह ओनमन बताइए नमन यहीं होता है परणाम करना तो जैसे जूख के परणाम किया जाता है तो यहां से एक बार उपर अब यह जूख के जाएग के देख सकते हैं सबसे पहले इंसान सामने देखता है जैसे ऊपर देखा नैन को ऊपर किया तो उन नैन बना फिर सामने देखो कहां देखो सामने और नैन को जैसे नीचे किया तो इसके बीच जो बनता है सामने और नीचे के बीच जो बनता है उसे काते है ओना मन जो कितना ड हथ पर से हई कितना उचा है दोनों के उचाई को जोड देंगे तो पूरा टावर की उचाई निकल जाएगा यही हम लोगो बनाना है आपको यह फिगर समझ में आया होगा एक और बात बताई यहां पर आपको भौन कितना मीटर उचा है साथ मीटर तो मान लिजे कि यह एक ट लाइन ऐसे है और गुझरा हो एक आंतर मन होता है कि इस लाइन के साइड शैल रिल्ट मतलव एतो लाव में दढ़िया सब्सक्राइब बराबर यह बराबर नियुक्तर कितना होगा 45 भिगरी होगा हमको निकालना है इसका हाइट तो इसका हाइट निकालने का उपए किया है यह तिर भूजह आपका बन रहा है अगर बेस पता हो जाए यह गहारांटी है कि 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 यह क्या अधार और यह जो क्या होता यहां पर ठीक और यह कि अपता करने बत Champions के लिए हम लोगों को करना क्या पड़ेगा ईए लाइन पता करना किज़ेगा इसमें कुछ पता है लेकिन एक तरीका बता रहे है आप बते जब ये साथ है तो भी साथ है ठीक तो यह जितना लंबा होगा यह वाला उतना ही लंबा यह भी होगा तो जब इस तिर्भूज में इसमें देखिए जब यह साथ है आई 45 दी दिया है तो अधार निकल जाएगा क्योंकि यह 45 दी टेन पर निकल जाएगा लंब लंब और अधार किस फर्मूला मे जाता है तो यह निकल जाएगा यह जितना होगा इतना यह भी होगा जब यह भी निकल जाएगा तो यह वाला लाइन अपने से निकल जाता है तो यहाँ ध्यान से देखिए मान लिजे कि हम आधार यहां मानते हैं A B C D और इसको मान लेते हैं E ठीक है अब B C आधार को मान लेते हैं हम X और यहां से उचाई माल लेते हैं AE उचाई is equal to क्या माल लेते हैं AE उचाई को हम अपना यहां माल लेते हैं H इसको माल लें हम H ठीक वो बाद में देखें कि क्या करना है अब पहले इस तिर्भूज में जब लंब दिया है तो आधार निकाल ले यह जब 45 ते भी कितना हो गया 45 यानि तिर्भूज D C B में 10 ठीटा बराबर क्या होता है लंब बटे में आधार लंब मतलब हो जाएगा यह DC आधार हो जाएगा आपका BC ठीटा कितना है 45 डिगरी 45 हो जाएगा तो हो जाएगा 10 45 ठीटा का मान यहाँ पर एंगल को ठीटा बोलते हैं और D से C कितना है 7 cm अब बटा BC नहीं पता है तो देखिए B से C हम क्या माने है X तो यह भी तो X से न हो जाएगा ठीक है क्योंकि यह आमने समने बराबर होता है X मान लेजे 10 45 का मान होता है 1 बराबर यह हो जाएगा अब कितना 7 हो जाएगा अब बटा में X तिर्चा तिर्ची गुणा कीज़ेगा तो हो जाएगा X बराबर 7 इतना आपको समझ में आया होगा कि जब यह 7 है और यहाँ 45 है तो 10 पैतर यह भी कितना हो जाएगा X वारावर कितना आ गया 7 आ गया यह वाला line आपका कितना आ गया 7 आधार आपका पता चल गया 7 तो अब यह वाला निकाली है लंब कितना होगा तो अब बात करते हैं तिरभूज A, E और D में किस में बात करते हैं A, E और D का बात करते हैं अध्यान से समझें A, E और D में जब A, E, D का बात करेंगे तो पताए यह आधार तो दिया है साथ निकालना है कि आपका यहां से लंब तबी तो पूरा टावर यह पूरा क्या है यह टावर है क्या है यह टावर है तो यह निकल जाएगा पहले से साथ हम को पता है दोनों को जोड़ देंगे पूरा टावर क्यों चाही निकल जाएगा तो जब यह वाला है तो अधार पता है लंब निकालना है तो अधार और लंब किस में आता है साइन ठीटा में, कॉस ठीटा में, टेन ठीटा में तो अधार और लंब चाहे है लंब और अधार ये नाम दो ही नाम में आता है, यानि कि दो ही फॉर्मूला में आता है co theta और 10 theta में आता है तो यह काम करते हैं यहां आम लिखते हैं इसके बाद से इधर आप बनाईएगा क्योंकि इस बार तो बीच में आपका figure बने गया ठीक है 10 theta equal to lump बटा में अधार lump कितना है तो lump है आपका AE अधार कितना है आपका आधार हो जाएगा DE ठीक है यहां देखिए 10 theta का मान है 60 degree इस तिर्भुज में तो 60 degree नहोगा यहां देखिए lump आपका हो जाएगा AE कितना हो जाएगा AE AE कितना माने है H माने है और आधार आपका हो जाएगा 7 यहां देखिए अब 10 theta का मान होटा है root 3 और यहां पे हो जाएगा H बटा 7 जब भी बीच में equal to तो तिर्चा तिर्ची गोणा करते हैं तो हो जाएगा 7 root 3 equal to H हो जाएगा यह आपको इतना निकला आपको क्या निकलना है पूरा टावर की उचाई निकलना है तो पूरा टावर की उचाई निकी लिखने आया है अबे टावर की उचाई is equal to पूरा टावर कितना है A E अब प्लस E B E B A E कितना आया है A E अभी आप यानि यह जो माने थे आया है 7 root 3 और यह आपका आया है कितना 7 दोनों में क्या एक जैसा दिख रहा है 7 दिख रहा है 7 बाहर निकल लिजेगा तो बचेगा root 3 plus में 1 यानि कि टावर की उचाई आपका यही answer हो जाएगा क्या हो जाएगा मतलब यहा answer डारेक्ट अप लिख दीजिए 7 into root 3 plus 1 तो उमीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा अगर समझ में आया है तो इसका skin sort लेजिए अगर समझ में आया है तो ज्यादा से ज्यादा share कीजिए कहना नहीं पड़े फिर हम लोग देखेंगे अगले वीडियो में next धामकेदार question के साथ तब तक के लिए जैहिंद